हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका P&C की इस वीडियो लेक्चर सीरीज़ में। मैं राकेश तलरेजा डिस्कस कर रहा हूँ आपके साथ P&C के beautiful questions with the application of concept. हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग इस वाले लेक्चर पे मैंने आपको पिछले वाले लेक्चर में एक होमवर्क दिया हुआ था, वो उसका सॉल्यूशन इसमें बताने वाला हूँ। अभी पिछले वाले लेक्चर में मतलब कि 24 नंबर का जो वीडियो लेक्चर था उसमें एक होमवर्क दिया गया था, वो इसमें बताऊंगा और साथ में दो नए कंसेप्ट भी दूंगा। Got it? तो आपको ना बहुत ईमानदारी से, अगर आपको क्लियर नहीं है, लेक्चर नंबर 23 और लेक्चर नंबर 24 दोनों को ही बहुत अच्छे से देख कर आइए। लेक्चर नंबर 23, लेक्चर नंबर 24, 24 में एक होमवर्क था, उसे ईमानदारी से बना कर आइए और फिर ये 25 को प्ले कीजिए। Got it? चलिए 24 में जो मैंने आपको होमवर्क दिया था वो अभी मैं यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ, वो आप यहाँ पर सुन लीजिए। ये क्वेश्चन नंबर 3 उस वक्त होमवर्क था, ये सुन लीजिए कि क्या था उसमें। वो क्वेश्चन एक बार फिर से बता रहा हूँ, सॉल्व करके दूंगा, इत्मीनान से सुनते जाओ। ये 24 का होमवर्क था जो कि 25 इस वाले लेक्चर में डिस्कस हो रहा है। पिछले लेक्चर का होमवर्क है। क्या कह रहे हैं क्वेश्चन में कि अपने पास तीन अलग अलग मैथ्स की बुक है, फिजिक्स की बुक है 4 और इंग्लिश की बुक है 5। हम लोग को सिलेक्शन करना है। पहली कंडीशन थी one book of each subject. अब ये वो फंडा है जो लेक्चर नंबर 23 और 24 में मैंने समझाकर उसके क्वेश्चंस भी अप्लाई करवाए हैं, आप वहां से देखकर आइएगा। अब मैं सीधा अप्लाई कर रहा हूं, सुनते जाइए बस। तो जैसे मेरे को अभी इसको ऐसे सॉल्व करना है तो बोल रहा है one book of each subject, हर एक सब्जेक्ट की एक किताब होनी चाहिए। कितने सब्जेक्ट हैं? 3, मैथ्स, फिजिक्स और इंग्लिश। मैथ्स की एक किताब, मैथ्स की है कितनी अभी मेरे पास? 3, एक चाहिए, 3C1। Physics की एक किताब है कितनी? 4, 4C1। English की 1 बुक है कितनी? 5, 5C1। अब सवाल यह है इनटू लगाऊं कि प्लस। अब मेरा ख्याल है अब आपके लिए क्वेश्चन नहीं रह गया होगा कि इनटू लगाने के प्लस। आप समझ चुके होंगे कि इनटू का मतलब होता है एंड और प्लस का मतलब होता है और, माने हिंदी वाला या। अगर प्लस लगा दूंगा तो वो कन्वे करेगा या तो मैथ्स लेकर आना या तो फिजिक्स लेकर आना, लेकिन मेरे को हर एक सब्जेक्ट की चाहिए, तो मतलब मेरे को मैथ्स के साथ फिजिक्स भी चाहिए, दोनों चाहिए, इसलिए एंड माने कि इनटू। Got it? इसको आप मल्टीप्लाई किए होते 5 4 जा 20, 23 जा 60। ये केस नंबर ए का राइट आंसर होता।
Got it. अब बारी है केस नंबर बी की। लिखता है at least one book of each subject. अब बोल रहा है कि हर एक किताब की कम से कम एक बुक, हर एक सब्जेक्ट की कम से कम एक बुक होनी चाहिए, हर एक सब्जेक्ट की कम से कम एक बुक। अब कम से कम एक बुक के लिए ना मैंने इसके पहले आपको फंडा डिराइव करके दिया हुआ है। जैसे मान लिया कि आपको सोचना है, यहाँ पर एक बार फिर से दे देता हूँ, सुन लो। जैसे आपको ईच सब्जेक्ट, जैसे सोच आपको मैथ्स के लिए सोचना है तो मैथ्स की कम से कम एक बुक चाहिए, एटलीस्ट वन चाहिए, तो उसके लिए आप लिखते हो 3C1 plus 3C2 plus 3C3। अब ये 3C1, 3C2, 3C3 को you may write 2 की पावर 3 माइनस 1। ये कैसे हुआ सर? पिछले वाले लेक्चर में मैंने आपको बाइनोमियल थ्योरम वाला फंडा बताया था, वहां से हुआ। Got it. तो मतलब यह है कहने का कि जब एटलीस्ट वन लिखा हुआ ना हुआ हो ना, जब एटलीस्ट वन लिखा हुआ हो, सो you may write 2 की पावर 3 माइनस 1। 2 की पावर 3 माइनस 1 क्यों? क्योंकि मैंने भी मैथ्स के बारे में सोचा है, तो मैथ्स में कितनी बुक थी? 3 बुक थी, पता चला। और वैसे ही अब मैं जब ईच सब्जेक्ट की बात चल रही तो फिजिक्स के बारे में भी सोचूंगा, तो जैसे मैं फिजिक्स के बारे में सोचने जाऊंगा तब वो हो जाएगा 4C1 plus 4C2 4C3 and 4C4। तो it can also be written as 2 की पावर 4 माइनस 1। अरे बात पकड़ में। और मेरे को 5 इंग्लिश की चाहिए, तो वैसे ही 5C1 5C2 5C3 5C4 5C5 which can be written as 2 की पावर 5 माइनस 1। एक्सेप्टेड। तो केस नंबर 2 का ये ऐसे एक्सप्रेशन बनेगा, इनटू करके यहाँ स्पेस नहीं है करके नहीं लिख रहा हूँ, लेकिन आप समझ जाइएगा 5C1 5C2 5C3 यहाँ पर आएगा, जिसके वजह से 2 की पावर 5 माइनस 1 बनेगा। ठीक है, तो अब इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि केस नंबर बी में जब लिखता है at least one book of each subject, तो एटलीस्ट वन कभी लिखा हुआ हो तो हम लोग यूज करते हैं 2 की पावर n minus 1। तो यहाँ पर 3 था इसलिए 2 की पावर 3 माइनस 1, 4 था इसलिए 2 की पावर 4 माइनस 1, 5 था इसलिए 2 की पावर 5 माइनस 1, माइनस 1 आ रहा है एटलीस्ट वन वाले कंटेंट के लिए। ठीक है, अब इसको जैसे ही आप सॉल्व करोगे, इसको जैसे आप सॉल्व करोगे तो मैथ्स के लिए था 2 की पावर 3 माइनस 1, 2 की पावर 3 होता है 8, माइनस 1 हो गया 7। फिजिक्स के लिए था 2 की पावर 4 माइनस 1, 4 होता है 16, 16 माइनस 1 हो गया 15। और इंग्लिश के लिए था 2 की पावर 5 माइनस 1, तो 2 की पावर 5 माइनस 1 मतलब की जगह 32, 32 माइनस 1 31। जब इन तीनों का इनटू करोगे तब आपको फाइनल आंसर मिलेगा। मैं कैलकुलेट नहीं कर रहा हूँ, आप इनटू कर लीजिएगा, ये इसका फाइनल आंसर होने वाला है। इसे समझ गए अपन। अब मैं चलने वाला हूँ नेक्स्ट पर। इसमें लिखा हुआ है at least one book of English, कम से कम एक किताब इंग्लिश की होनी चाहिए। अब जरा बात को समझो, कम से कम एक किताब इंग्लिश की होनी चाहिए। मैथ्स के लिए उसने कुछ नहीं बोला, मैथ्स के लिए उसने कुछ नहीं बोला, इसीलिए मैथ्स वाले केस में 3C0 भी मैं काउंट करूंगा।
मैथ्स के लिए उसने कुछ नहीं बोला, इसलिए मैंने मैथ्स के लिए 3C0, 3C1, 3C2, 3C3 पूरा लिखा हुआ है, ठीक है। अब उसने फिजिक्स के लिए भी कुछ नहीं बोला, इसलिए फिजिक्स के लिए 4C0, 4C1, 4C2, 4C3 मैं पूरा लिखूंगा और ये सब जो है प्लस में रहेगा। 4C4 मैं पूरा लिखूंगा, लेकिन उसने बोला है कि कम से कम एक इंग्लिश की होनी चाहिए। तो जब मैं इंग्लिश के लिए लिखने जाऊंगा ना, जैसे मैं इंग्लिश के लिए लिखने जाऊंगा तब कैसा होने वाला है, इंग्लिश की कितनी है 5, तो 5C0 नहीं 5C1 लिखूंगा इंग्लिश के लिए, 5C2, 5C3, 5C4 plus 5C5, ऐसा होगा ये। अरे मत पकड़ो, अब इसे इत्मीनान से देखिए भाई, इस वाली चीज को अब इत्मीनान से देखिए। तो यहां पर क्योंकि इंग्लिश में उसने एटलीस्ट 1 लगाया है, इंग्लिश में उसने एटलीस्ट 1 लगाया है, इसीलिए मैंने इंग्लिश में 5C1 किया, 5C2 किया, 5C3 किया। पॉइंटर है समझ में। उसने बाकी मैथ्स और फिजिक्स में कोई भी एटलीस्ट 1 नहीं लगाया, तो उसमें मैं एक वाला केस भी लेता हूँ जब मैं बुक नहीं सेलेक्ट करता, इसलिए 3C0 4C0 case लेता हूँ। तो ये उसका एक्सप्रेशन है। तो अगर आपको बाइनोमियल थ्योरम वाला फंडा याद है तो 3C0 plus 3C1 plus 3C2 के लिए मैं यूज कर सकता हूँ, क्या यूज कर सकते हैं सर आप, 2 की पावर 3। 4C0 plus 4C1 plus 4C2 के लिए मैं यूज कर सकता हूँ 2 की पावर 4। 5C1 plus 5C2 plus 5C3 के लिए मैं यूज कर सकता हूँ 2 की पावर 5 माइनस 1। अरे पकड़ में जब 0 से स्टार्ट होता है तब अपन -1 नहीं करते, लेकिन जब वो 1 से स्टार्ट हो रहा था तब अपन -1 कर रहे थे। तो मैंने लिख कर इसलिए मिटाया क्योंकि स्पेस नहीं है, लेकिन मैंने एक बार लिखा था तो आपको उसे कॉपी में लिख लेना चाहिए था, फिर आप दोनों को रिलेट करके देखो। पॉइंट आ रहा है समझ में। तो अब एकदम बॉटम लाइन बता रहा हूँ इस वाले क्वेश्चन की, उसे सुन लीजिए आप इत्मीनान से, आपको बात आ जाएगी समझ में। जब वो बोलता है कि एटलीस्ट 1, तो एटलीस्ट 1 वाले केस में क्या होता है, जैसे मान लिया कि भाई 3 जो है मैथ्स का था तो 2 की पावर 3 माइनस 1, 4 जो है फिजिक्स का था तो 2 की पावर 4 माइनस 1, 5 जो है इंग्लिश का था 2 की पावर 5 माइनस 1, जब एटलीस्ट 1 लगाता है तो ठीक है। बोल रहा है at least 1 book of English, तो उसने एटलीस्ट 1 सिर्फ इंग्लिश पे लगाया, इसलिए इंग्लिश के केस में 2 की पावर 5 माइनस 1 हुआ है, लेकिन मैथ्स और फिजिक्स के केस में -1 नहीं हुआ, उसमें वो पूरा केस काउंट होता है। आगे बात समझ में। इसमें 3C0, 3C1, 3C2, C3 पूरा है तो इसलिए 2 की पावर 3, इसमें पूरा है इसलिए 2 की पावर 4। कंटेंट आ रहा है समझ में बच्चों लोग। तो जैसे ही आप इन तीनों को इनटू करोगे तो आपको इसका भी फाइनल आंसर मिल जाएगा। मैं आपको इसका करेक्ट डेटा कमेंट सेक्शन में लिख कर दूंगा, आप उसमें देखिएगा, उसे मल्टीप्लाई करके मैं करेक्ट आंसर जो है उसे पिन कर दूंगा अपने कमेंट में, आपको सबसे टॉप में लिखा हुआ मिल जाएगा, उससे एक टैली कीजिएगा। तो ये जो कैलकुलेशन है वो कमेंट सेक्शन में मैं खुद टाइप करके डालूंगा, उससे टैली कर लीजिएगा। Got it. और आपने अगर डाला होगा तो मैं उसको देखकर बताऊंगा कि आपने सही लिखा है कि रॉन्ग। ओके ठीक है, आप उसके लिए बिल्कुल मत वरी होइए, ये आंसर कैलकुलेटेड फॉर्म वाला आपको कमेंट सेक्शन में मिलेगा, आप उसमें चेक कीजिएगा।
तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 3 पूरा सॉल्व, पूरा का पूरा क्वेश्चन नंबर 3 सॉल्व हो गया, ठीक है। अब इसे इत्मीनान से देख लो। सीखा क्या हमने? सीखा ये कि जब एटलीस्ट 1 बोलता है तो 2 की पावर n minus 1, लेकिन जब कुछ नहीं बोलता है तो 2 की पावर n लगाते हैं अपन। ओके, ठीक है। चलिए अब हम लोग चल रहे हैं क्वेश्चन नंबर 4 पे। ये रहा 3 मैंने बता दिया अभी, अब आ गया क्वेश्चन नंबर 4 पे। एक बार इससे आप सीख लीजिए। देखो क्वेश्चन नंबर 4, अब यहां से ना बहुत ही सुपर लेवल का कंफ्यूजन उठने वाला है, तो आपको क्या करना है बच्चे लोग, वो सीक्वेंस को मेंटेन करना है और पूरा सीखते हुए आना है आगे। अगर आप सीखते हुए नहीं आ रहे हो ना तो इसमें फिर आपको सुपर लेवल का जो है एकदम कंफ्यूजन आएगा, तो आपको उसका एकदम ध्यान देना है बच्चे लोग, ठीक है। चलिए सुनते हैं। मैं एक बार क्वेश्चन नंबर 4 आपके लिए रीड कर रहा हूँ, आप इत्मीनान से सुनेंगे। पीएनसी बहुत ही क्रिटिकल टॉपिक है, आपको उतने ही डेडिकेशन के साथ लगना होगा। मैं पूरा एफर्ट दे रहा हूँ, आपको चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से इस लेक्चर सीरीज में समझ में आए, एक पर्टिकुलर ऑर्डर में चल रहा हूँ, आपको भी उतना ही एफर्ट मेरे साथ देना होगा, तब आपको समझ में आएगा। सुनते हैं क्वेश्चन नंबर 4 सुनिए, लिखा हुआ है, क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ आपके लिए। One box containing 2 white, 3 black and 4 red balls. In how many ways can 3 balls be drawn from the box if at least one black ball is to be included? मैं क्वेश्चन आपको समझा देता हूँ, सुन लीजिए। एक बॉक्स है जिसमें 2 वाइट, 3 ब्लैक और 4 रेड बॉल्स रखी हुई है, ठीक है। एक इंसान है जिसको 3 बॉल्स सेलेक्ट करनी है, लेकिन क्वेश्चन की कंडीशन ये है कि कम से कम एक ब्लैक बॉल उन 3 बॉल्स पे होनी चाहिए, at least 1 black ball, कम से कम एक ब्लैक बॉल उस वाले सिलेक्शन में होनी चाहिए। ये है वो क्वेश्चन। 2 वाइट है, 3 ब्लैक है, 4 रेड बॉल है, आपको 3 बॉल सेलेक्ट करना है। कंडीशन है कम से कम एक ब्लैक बॉल होनी चाहिए, एटलीस्ट 1 ब्लैक बॉल होनी चाहिए। तुरंत वीडियो को पॉज करो अभी इसी क्षण और जाइए कमेंट सेक्शन में सॉल्व करके आंसर लिख के आइए। Do it right now. अब I hope कि आपने अपना काम कर लिया होगा। मैं एक बार आपको इसका सॉल्यूशन बता देता हूं, उसे सुन लो, फिर जो आपको कंफ्यूजन आएगा उसका भी आपको अप्रोच शेयर करके दूंगा। सुनते जाइए। यहां पर सॉल्व कर रहा हूं इस वाले जगह पर, सुनते जाइए। मुझे गिवन है 2 वाइट है, 3 ब्लैक है और 4 रेड बॉल्स है, और मुझे कम से कम एक बॉल जो है ब्लैक सेलेक्ट करनी है और टोटल 3 बॉल का सिलेक्शन होना चाहिए। इतनी बात समझ में आ गई। चलिए, at least one मैंने आपको पिछले वाले मतलब लेक्चर नंबर मेरा ख्याल है 22 में बताया हुआ है, आप उसमें एक बार देख लीजिएगा। एटलीस्ट वन जो होता है, एटलीस्ट वन वो होता है टोटल माइनस 0। ये इसके पहले वाले लेक्चर में आपको बताया गया है, आपको हो सकता है याद आ जाए, आपने सुन रखा हो मुझसे। एटलीस्ट वन होता है टोटल माइनस 0, ठीक है। अब उसने क्या कहा, क्वेश्चन का नाउन सुन लो भाई, एटलीस्ट वन ब्लैक बॉल। तो नाउन क्या है मेरे पास, नाउन है ब्लैक बॉल।
नाउन है ब्लैक बॉल, ठीक है। तो क्योंकि at least one black ball पे लगा हुआ है, इसीलिए मैं यहां पर लगाऊंगा 0 ब्लैक बॉल। आगे बात पकड़ पे, तो at least one black ball का कंसेप्ट बना total minus 0 black ball. Total minus 0 कैसे आया सर? इसके पहले वाले वीडियो लेक्चर में डिलीवर्ड है, आप ऑर्डर में रहे होंगे तो आप समझ जाएंगे। अब टोटल कैसे निकालते हैं ये सिखा देता हूं भाई। टोटल निकाला जाता है 2 और 3 5, 5 और 4 हो गया 9। Got it? ये लिखा हुआ है, 2 और 3 5 और 4 9। कितनी सेलेक्ट करनी है हम लोग को? हम लोग को 3 बॉल सेलेक्ट करनी है, इसलिए 9 में मैंने 3 बॉल सेलेक्ट किया तो हो गया 9C3। लेकिन वो एक केस, क्वेश्चन में बोल रहा है कम से कम एक ब्लैक बॉल होना चाहिए, तो वो एक केस जिसमें कि ब्लैक बॉल नहीं होती होगी, तो total minus 0 black ball. Black ball कितनी है अपने पास? 3 है, तो ये हो गया 3C0। आ गई बात पकड़ में, कंफर्टेबल है इसमें अपन। और लेकिन मेरे को सिलेक्शन ओवरऑल कितनी बॉल्स का लेना है? 3 बॉल्स का लेना है, तो ब्लैक तो 0 हो गई, तो इसलिए ब्लैक थी 3, तो लिख दिया मैंने 3C0। लेकिन मेरे को अल्टीमेटली 3 बॉल्स तो चाहिए ही, तो वो जो 3 बॉल्स है ब्लैक में से नहीं आएगी, तो 2 और इधर 4, 6 बॉल्स बची, उसमें से आएगी ना, तो इसके लिए लिखूंगा मैं 6C3। देखो एक्सप्रेशन देखो जरा, टोटल है 9 balls, 9C3 minus 0 black ball, तो ब्लैक बॉल थी 3, तो उसके लिए 3C0। लेकिन अल्टीमेटली कितनी बॉल्स आपको सेलेक्ट करनी थी? 3, तो ब्लैक बॉल तो 0 हो गई, तो बची कितनी? 4 और 2 6, तो उसके लिए लिखा मैंने 6C3। इत्मीनान से देखो इसे, आप समझ में आ रही है? यहाँ तक कंफर्टेबल है अपन। अब इसको जैसे अगर मुझे सॉल्व करना हो तो थोड़ा सा कैलकुलेशन कर देता हूँ यहाँ पर, हो सकता है विजिबल ना हो, ना भी हो तो भी परेशान मत होना। यहाँ पे कर देता हूँ कैलकुलेशन, देखो ज़रा, 9 into 8 into 7, 3 into 2 into 1 into minus 6 into 4, 5 into 4 upon 3 into 2 into 1, तो ये 3 3 जा 4 84 और ये हो जाएगा 3 6, 5 चौके 20, 64। तो जो आंसर है ना बच्चे लोग, फाइनल आंसर वो क्वेश्चन नंबर 4 का वो है 64। अगर आपने 64 निकाला होगा, 64, ये एक्सप्रेशन का सॉल्यूशन है 64। मैंने कैलकुलेशन फटाफट कर ली है, वो आप मेरा नहीं देखेंगे क्योंकि मैंने इसके पहले लेक्चर सीरीज में डिलीवर किया हुआ है, आप वहां से सीख करेंगे कैलकुलेट कैसे होता है।
वो आपको ऑलरेडी सिखाया हुआ है, वो आपको आना चाहिए। मैंने इसके पहले भी कहा था कि ये सब कैलकुलेशन अब आपको आनी चाहिए, मैं इसके पहले सिखा चुका हूँ, आपको ये खुद से करना है। तो इसका जो आंसर है ना क्वेश्चन 4 का, वो 64 है। अब यहाँ पर मेरे साथ सुनना, अगर आपने 64 के अलावा कुछ भी निकाला है तो वो एकदम रॉन्ग आंसर है। Got it? 64 ही इसका राइट आंसर है। लेकिन आप ज़रा बात को समझो, यहाँ पर उठता है एक कंफ्यूजन। ये जो एटलीस्ट वन वाला जो शब्द है ना, वो कंफ्यूजन लेकर आता है। अब आपको वो पूरा जो है ना कंफ्यूजन का मैं सॉल्यूशन देने वाला, आपको सीखना पड़ेगा मुझसे, तभी ये मैं 5th number का क्वेश्चन बताऊंगा, नहीं तो मैं नहीं बताऊंगा। सुनते जाइए जरा इत्मीनान से। Very very beautiful question, exam में पक्का आने वाला क्वेश्चन, आपको ये सीखना है भाई, ठीक है। चलिए सुनते हैं। देखो जरा बोर्ड पर जरा ख्याल करो, बोर्ड पर ख्याल करो, सिर्फ मैंडेटरी चीजें लिखी हुई हैं बोर्ड पर, आप सीखो जरा मैं क्या कन्वे कर रहा हूँ। ये वाले केस के बारे में सोचो, बाकी सब केस को अभी भूल जाओ, इस वाले केस के बारे में सोचो, तभी आप थोड़ा कंपेयर करना सीख पाओगे। चलो सुनो, यहाँ पे लिखा हुआ था 3 बुक है मैथ्स की, 4 बुक है फिजिक्स की। कंपेयर करके बता रहा हूँ, कंफ्यूजन जो आती है उसका अप्रोच देने वाला। सुनो मुझे, 3 है मैथ्स की, 4 है फिजिक्स की और 5 है इंग्लिश की, ठीक है। मेरे पास ये 3 अलग अलग किताबें। अब मुझे क्या करना था, मुझे कलेक्शन करना था, मतलब सेलेक्ट करना था चीज़ों को, और कंडीशन है कि एटलीस्ट 1 बुक होनी चाहिए इंग्लिश की, ठीक है। अब ये देखो ज़रा, 2 है वाइट बॉल, 3 है ब्लैक बॉल, 4 है रेड बॉल। मुझे जो है सेलेक्ट करना, और कंडीशन ये थी कि एटलीस्ट 1 ब्लैक बॉल होनी चाहिए। अब आप अगर थोड़ा सा फोकस करो तो आपको ना दोनों क्वेश्चन की टोन सेम टू सेम दिखाई देगी। फर्क क्या है भाई? फर्क ये है कि यहाँ पर व्हाइट, ब्लैक और रेड लिखा हुआ है, यहाँ पर मैथ्स, फिजिक्स और इंग्लिश लिखा हुआ है। नाउन तो कुछ भी हो सकता है ना, लेकिन टोन सुनो ना, वो बोल रहा है कि चीजों को सेलेक्ट करना, ये भी बोल रहा है चीजों को सेलेक्ट करना। इसमें कंडीशन थी कम से कम एक इंग्लिश होनी चाहिए, यहाँ पे कंडीशन है कम से कम एक ब्लैक होनी चाहिए। तो क्वेश्चन की टोन सेम नहीं है क्या? लेकिन जब दोनों की टोन सेम होती है तो जब मैं इसको बनाता हूं तो कम से कम एक इंग्लिश करने के लिए 2 की पावर 5 माइनस 1 वाला फंडा लिखता हूं कि 5 इंग्लिश थी, मतलब 2 की पावर n minus 1 वाला फंडा लिखता हूं, वही एटलीस्ट 1 वाली बात को जस्टिफाई करने के लिए। लेकिन जब मैं इसको बनाता हूं वही एटलीस्ट 1 वाली बात को जस्टिफाई करने के लिए मैं टोटल माइनस 0 लिखता हूं। तो ये कंफ्यूजन आता है। कंफ्यूजन ये आता है कि सर हम लोग को कैसे पता चलेगा कि कहां पर मुझे एटलीस्ट 1 के लिए, कहां पर मुझे एटलीस्ट 1 के लिए 2 की पावर n minus 1 लगाना है और कहां पर मुझे एटलीस्ट 1 के लिए टोटल माइनस 0 लगाना है। दोनों ही सही है, सही दोनों ही है, लेकिन मुझे कैसे पता चले कि मेरे को कहां पर कौन सा अप्लाई करना है, मुझे कैसे पता चलेगा? बात आपको समझ में आ रही है? तो मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं, ये जो एटलीस्ट 1 वाला जो क्वेश्चन है ना, ये दरअसल कंफ्यूजन क्रिएट करता है बच्चे लोग। कहीं पर एटलीस्ट 1 का मतलब 2 की पावर n minus 1 है और कहीं पर एटलीस्ट 1 का मतलब टोटल माइनस 0 है। हमको कैसे पता चले कि कहां पर क्या अप्लाई करना है, हमको कैसे पता चले? तो उसका जवाब देने वाला हूं। देखो जरा बात को समझो, यहाँ पे लिख रहा हूं कंसेप्ट, इसे एक बार देख लो। Selection of at least one thing out of n things is equals to nc1, nc2, nc3 tends to ncn। क्या मतलब है इसका, जरा ऐसे सुनिए। इसका मतलब है कि भाई n चीज़ों में से अगर आपको कम से कम एक चीज़ सेलेक्ट करनी होगी, n चीज़ों में से अगर आपको कम से कम एक चीज़ सेलेक्ट करनी होगी तो उसके लिए अप्रोच होना चाहिए nc1 या nc2 या nc3 tends to ncn, ये अप्रोच होना चाहिए। आ रहे हो पकड़ में? और ये लेक्चर नंबर 23 में मैंने आपको डिलीवर किया था। ये कुछ और नहीं होता, ये 2 की पावर n - 1 होता है, ठीक है। तो ये एटलीस्ट वन के लिए अप्रोच है, ये एटलीस्ट वन के लिए, तो एटलीस्ट वन के लिए 2 की पावर n - 1 सही होता है। एटलीस्ट वन के लिए, एटलीस्ट वन के लिए टोटल -0 सही होता है। तो हम लोग को कैसे समझ में आए कि एटलीस्ट वन के लिए 2 की पावर n - 1 लगाना है, जैसे यहाँ पर लगाया गया है ये वाली चीज, और कैसे समझ में आए कि एटलीस्ट वन के लिए टोटल -0 लगाना है, तो उसका जवाब क्या है सुन लो। क्वेश्चन में ना एक माइन्यूट सा डिफरेंस होता है। जब मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर रहा था चीज़ों को, ये क्वेश्चन नंबर 3 में अपनी कॉपी में पूरा क्वेश्चन पढ़ना, यहाँ मैं मिटा दिया हूँ, जितना लिखा है लेकिन उतना सफिशिएंट है, सुन लो। जब क्वेश्चन नंबर 3 में पढ़ रहा था, बोला था 3 डिफरेंट मैथ्स की बुक है, 4 फिजिक्स की है, 5 इंग्लिश की है, सिलेक्शन करो चीज़ों को, और कंडीशन ये थी कि कम से कम एक इंग्लिश लेकर आओ। लेकिन यहाँ पर बोला था 2 इंग्लिश है, 3 ब्लैक है, 4 रेड है, सेलेक्ट करो चीज़ों को, और कितनी बॉल लेकर आना, 3 बॉल लेकर आना, ये फर्क है। मतलब मैं कहने की कोशिश कर रहा हूं कि क्वेश्चन नंबर 3 में नहीं बताया था कि कितनी बुक लेकर आना, तो मैं एक लेकर जाता था, 2 लेकर जाता था, सारी की सारी भी लेकर चला जाता था, क्योंकि सारे केसेस की पॉसिबिलिटी थी, इसलिए ये वाला फंडा। लेकिन इसमें बोल दिया कि 3 ही लेकर आना, फिक्स कर दिया ना। अब आप सारी की सारी लेकर नहीं जा सकते, you have limitations कि 3 ही बॉल लेकर आना जिसमें एक ब्लैक होनी चाहिए, जिसमें कम से कम एक ब्लैक होनी चाहिए। अब कंसेप्ट क्या बना, अगर कभी क्वेश्चन में मेंशन ना करे कि कितनी बुक लेकर आना, कितनी बॉल लेकर आना, बस लिख दे कि कम से कम एक इंग्लिश लेकर आना, कम से कम एक ब्लैक लेकर आना, लेकिन मेंशन नहीं किया कि एक्चुअली कितनी लेकर आना, तो उस वाले केस में लगाते 2 की पावर n - 1 at least 1 के लिए। इस वाले क्वेश्चन में मेंशन नहीं था कितनी बॉल लाना है, 3 लाना है, 4 लाना है, 5 लाना है, मेंशन नहीं था, इसलिए मैं सारे केसेस 3 ले जाऊंगा, 4 ले जाऊंगा, 5 ले जाऊंगा, सारी की सारी ले जाऊंगा लिख देता था।
लेकिन इसमें फिक्स कर दिया, इसमें उसने बोल दिया कि 3 ही बॉल लाना, 4 नहीं होनी चाहिए, 3 ही बॉल होनी चाहिए और उसमें कम से कम एक ब्लैक होनी चाहिए। तो जब कोई फिक्स कर दे कि 3 ही बॉल लाना, 4 ही बॉल लाना, ऐसा फिक्स कर दे, तब आप लगाना टोटल -0। समझ में आ गया? पता चला कौन से एटलीस्ट 1 में 2 की पावर n-1 लगाना है और कौन से एटलीस्ट 1 में टोटल -0 लगाना है। समझ में आ रहा है? मैंने पर्पसली एक क्वेश्चन यहाँ पर डाला है जानबूझकर। 2 वीडियो लेक्चर पहले अच्छे से 2 की पावर n-1 समझाया, उसके पहले वाला टोटल -0 समझाया, अब दोनों को मिलाकर बता रहा हूँ क्योंकि ये कंफ्यूजन आता है। हम सोचते हैं उसका आंसर 2 की पावर n-1 वाला होगा, लेकिन उसका आंसर टोटल -0 वाला हो जाता है क्योंकि हम लोग ध्यान नहीं देते। तो थोड़ा सा ध्यान दीजिए। क्वेश्चन में जब मेंशन कर दे कितनी बुक लाना, 3 4 5, तब उस वाले केस में टोटल -0, 3 बॉल लाना लिख दिया था ना, इसलिए टोटल -0। मेंशन करना भूल जाए कितनी लाना है तो अपनी मर्जी से 3 ले जाने वाली, 4 ले जाने वाली, 5 जाने वाली, सारे के सारे ले जाने वाली, केस हम लोग को लेना पड़ता है, इसलिए 2 के पावर n-1 accepted. I hope कि आपको ये वाली बात समझ में आ गई होगी। ना भी आई हो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में जहां भी आपको डाउट अब लिखकर पूछना, मैं फिर से वीडियो रिकॉर्ड करके आपको समझा दूंगा। ठीक है, अब मैं इसे रफ कर रहा हूं, अब मैं इसे रफ कर रहा हूं। अब आपने मेरा ख्याल है कि पूरी चीज़ों को अच्छे से समझ लिया है, लेकिन अभी भी बात यहाँ पर ख़त्म नहीं हुई है क्योंकि मेरे पास तो एक क्वेश्चन और बचा हुआ है ना अभी। I have one more question, question number 5, question number 3 और question number 4 was super beautiful question. आप उसे रिवाइंड कर करके बार बार सुनिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। अब आप क्वेश्चन नंबर 5 पर फोकस कीजिए। क्वेश्चन नंबर 5 डिलीवर करने वाले। There are 5 copies of maths book, 4 copies of physics book and 3 copies of chemistry book. The number of ways in which one or more books can be given away. ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर 5, one or more can be given away का मतलब कुछ और नहीं होता, वही एटलीस्ट वन होता है। वन और मोर का मतलब कुछ और नहीं होता, वही एटलीस्ट वन होता है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, आपको इस वाले क्वेश्चन को कॉपी में लिखकर अभी तुरंत सॉल्व करना है और उसका आंसर कमेंट सेक्शन में डालना है। मैं देखूंगा कि आप कैसे अप्रोच करते हो, मुझे जानने दो कि आपका अप्रोच क्या है, मैं देखूंगा और फिर नेक्स्ट वाले वीडियो में इसका आपको सॉल्यूशन बताया जाएगा। ठीक है, ये क्वेश्चन आपको नेक्स्ट वाले वीडियो में बिल्कुल यही लिखा मिलेगा। नेक्स्ट वाले वीडियो में हम लोग मिलेंगे इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन और एक और नए बेहतरीन कंसेप्ट के साथ। बने रहिएगा।